Welcome back traders and investors and इस एपिसोड में बात करने वाले हैं pudumjee paper products limited के बारे में। देखो दोस्तों, स्मॉल कैप साइज कंपनी है, R O E thirteen point two percent पे स्टैंड करता है। पहले प्रोडक्ट्स देखते हैं, फिर बात करेंगे चार्ट्स पे। लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी है स्विंग ट्रेड के लिए, अगर आप देख रहे हैं तो अभी इस आप वीडियो को छोड़ सकते हैं यहीं पे, हम उसके बारे में कोई बात नहीं करने वाले हैं। तो सबसे पहले टिश्यू एंड टाल्स हो गए, डेका ग्रेड्स हो गए, फूड ग्रेड्स हो गए, फार्मा ग्रेड्स हो गए और स्पेशलिटीज़ ग्रेड हो गए, इसके अलावा सुपर कैलेंडर ग्रेड्स हो गए। तो ये सारे जो हैं बेसिकली इनके पेपर प्रोडक्ट्स हैं जो ये बनाते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो जो इनका मेजर रेवेन्यू लाइन है that is from tissues and towels, तो ये एक पॉजिटिव फैक्टर है। अभी company has a long way to go. देखिए, लिस्ट हुआ था स्टॉक बैक इन 2016, 14-16 रुपीज़ पे लिस्ट हुआ था, तब से एक अच्छा रिटर्न बनाकर दिया है। अगर आप लॉन्गर विजन रखते हैं इस कंपनी के अंदर तो मुझे लगता है एक बहुत ही बढ़िया massive return over a period of eight to ten years deliver कर सकती है कंपनी। अभी अगर आप देखेंगे ट्रेलिंग 12 मंथ्स में 712 करोड़ की सेल है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 12% के आसपास है, नेट प्रॉफिट 35 करोड़ का रिपोर्ट करा था लास्ट ईयर। अभी एक राइज जो है देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं बोरिंग्स कम हुए हैं कंपनी के, एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नए फिक्स्ड एसेट 71 करोड़ के एक्वायर करे हैं, इन्वेस्टमेंट्स 12 करोड़ के नए यहाँ पे परचेज करे हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखते हैं बोरोइंग्स जो है कंपनीज के नए बोरोइंग्स 50 करोड़ के, पुराने 32 करोड़ के बोरोइंग्स को पे ऑफ करा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की यहाँ पे बात करते हैं, प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को बढ़ाया है, ये हमेशा एक बहुत हेल्दी साइन होता है। इनफैक्ट मैं तो कहता हूँ कि इसका आपको स्क्रीन लगा के भी देखना चाहिए यहाँ से कि कौन-कौन सी ऐसी कंपनीज हैं जिनमें प्रमोटर्स अपने स्टेक को बढ़ा रहे हैं। साथ में अगर आप डिविडेंड देखोगे लास्ट अगस्त 2022 को 20 पैसे और 30 पैसे, ये स्पेशल डिविडेंड था, ऑलमोस्ट 50 पैसे का जो है डिविडेंड यहाँ पे डिक्लेयर करा था। अब देखो यार, इस, अ, स्टॉक के चार्ट पे अगर आप बात करते हो ना, लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से बहुत अच्छा है। अगर आप सी एम पी पे भी स्टॉक को बाय कर रहे हो, लॉन्ग टर्म विजन है, 8-10 साल तक मत देखोगे, नहीं देखते हो इन्वेस्टमेंट्स को, सिर्फ ट्रैक करते हो कंपनी को, तो मुझे लगता है बहुत बढ़िया है। सी एम पी पे भी स्मॉल स्मॉल चंक्स करके एक्वायर कर सकते हो, मैं पर्सनली भी कर रहा हूँ। बट और ना एक और चीज़ देखोगे यहाँ पे, एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ, वॉल्यूम्स की तरफ पे थोड़ा सा ध्यान देना। देखो कैसे छुप छुप के वॉल्यूम आई जा रही है। जैसे ही ग्रीन कैंडल्स आते हैं बढ़िया वॉल्यूम, फिर देखोगे दोबारा वॉल्यूम हर बार बढ़ती हुई, रेड कैंडल्स पे ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आती। तो इस पे क्या मतलब होता है कि देखो इन्वेस्टर्स का भी जो है एक ट्रस्ट है इस कंपनी के ऊपर, उस फैक्टर को हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं। अच्छा, सेकेंडली अगर आप देखते हैं चार्ट्स पे तो अभी जो स्टॉक है ना एक जोन में जाता हुआ नज़र आ रहा है, एंड अगर आप उस जोन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ से 46.98 का लेवल ब्रेक हुआ है, 100 ई एम ए जो है अभी पास में ही है और 45 रुपीज़ पे 100 ई एम ए स्टैंड करता है। अगर 100 ई एम ए ब्रेक कर देता है स्टॉक तो फिर 43 के लेवल तक भी जा सकता है। वहाँ पे एक अच्छा बाय जोन है इस ये-, येलो जोन में, तो यहाँ पे एक नए पोजीशंस आपको बनते हुए नजर आएंगे, फ्रेश वॉल्यूम आती हुई नजर आ सकती है।
अदरवाइज यहाँ से रिवर्सल लेता है हंड्रेड ई एम ए से स्टॉक, क्योंकि यहाँ से अक्सर ले लेते हैं काफ़ी सारे स्टॉक्स रिवर्सल, तो फिर पोजीशन जो है वो फोर्टी सेवन रुपीज़ के ऊपर बनाए। अगर आपने फ्रेश एंट्री बनानी है, प्रीवियस एंट्री आपने बनाई हुई है तो वो आपके विजन पे डिपेंड करता है आपने किस हिसाब से पोजीशन बनाया है। अ, अगर आपने लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से बनाया है, स्विंग ट्रेड के हिसाब से बनाया है, तो अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। बाकी फ्रेश एंट्री के लिए यहाँ पे थोड़ा सा अभी अवॉइड करें। फोर्टी सेवन रुपीज़ के ऊपर जाता है, वहाँ फ्रेश एंट्री बनाई जा सकती है फिफ्टी थ्री के पहले टारगेट के लिए। अदरवाइज़ यहाँ पे स्टॉक के अंदर जो है अभी थोड़ा सा रिवर्सल ही आता हुआ ज़्यादा नज़र आ रहा है, तो फोर्टी थ्री के आसपास में एक रीटेस्ट का जो जोन है वहाँ तक स्टॉक जाता हुआ नज़र आ सकता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा पसंद आया तो। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।